Hello everyone, this Aneel and you watching Ak the technical. दोस्तों आज की वीडियो में मैंने यहाँ पर पीछे कमिश्नर बिठाया है। अगर मैं कोई गलत बात बोलूँगा तो ये कमिश्नर मुझे मारेगा।
ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो।
तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Oppo A92 officially launch हो चुका है, इसकी प्राइस भी आ गई है, क्या आपको ये लेना चाहिए नहीं, क्या फीचर्स है बताऊंगा इस वीडियो में। Let's get started, let's go to screen.
तो यहाँ पर हम बात करेंगे Oppo A92 के बारे में। एंड्रॉइड 10 और इसे कलर OS 7.1 लेटेस्ट है, डुअल सिम सपोर्टिंग फ़ोन है विथ 4G। बात करें प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन 665 देखने को मिलेगा एड्रीनो 610 GPU के साथ, जिसकी परफॉर्मेंस वाइज में बात करूँ तो काफ़ी अच्छा है। कॉल ऑफ ड्यूटी के लिए pubg में आपको बैलेंस ग्राफिक्स देखने को मिलेंगे, लेकिन स्मूथर गेम प्ले होगा। एंड ये जो प्रोसेसर है हमें Realme 5 आया, Realme 5 में हमें देखने को मिला था। एंड यहाँ पर जो बात करें डिस्प्ले की, IPS display 6.5 इंचेस की स्क्रीन, 1080 पिक्सल्स वाला, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन मेंशन है, लेकिन बताया नहीं है कि कौन सा लगाया हुआ है। 480 निट्स की ब्राइटनेस है, eight G B RAM, one twenty eight G B storage है, U F S two point one, micro S D card आप इसमें लगा सकते हो। क्वाइड कैमरा सेटअप है बैक में, जिसमें मेन कैमरा है 48 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और यहाँ पर 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। बैक कैमरा से आप 4K रिकॉर्डिंग कर सकते हो विथ EIS स्टेबलाइजेशन आपको देखने को मिलेगी। 16 मेगापिक्सल का फ्रंट शूटर है विथ 1080 पिक्सल्स एंड 30 FPS पे आप रिकॉर्डिंग कर सकते हो। बात करूँ यहाँ पर USB पोर्ट की तो यहाँ पर टाइप सी केबल होने वाली है। Accelerometer, compass, fingerprint side mounted है, ये काफ़ी अच्छी बात मुझे लगी। प्रॉक्सिमिटी सेंसर है। बात करूँ यहाँ पर बैटरी की तो यहाँ पर 5000 एम एच की बैटरी है जो कि 18 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग के साथ आती है। अब यार प्रोसेसर इस फ़ोन का बहुत ज़्यादा वीक है, तो कैमरा फ़ोन है, ओप्पो के फ़ोन वैसे भी कैमरा के लिए होते हैं। तो ओवरऑल मैं इस फ़ोन के बारे में बात करूँ तो प्रोसेसर में इतना ज़्यादा दम नहीं है और ये जो प्रोसेसर है हमें बेसिकली 20 से 25 हज़ार या 30 हज़ार तक हमें देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको जो मैक्सिमम प्राइस होनी चाहिए वो 32,000 होनी चाहिए, उससे आगे ये गया तो ये ओवर प्राइस फ़ोन है। तो आपको ये फ़ोन कैसा लगा मुझे कमेंट्स में लाजमी बताना।
तो दोस्तों यार मैं बात करूं इसी Oppo A92 के बारे में तो मुझे ये काफ़ी ज़्यादा पसंद नहीं आया, क्योंकि इसमें जो प्रोसेसर है हमें Realme 5 आया, Realme 5 में देखने को मिल गया था। तो दोस्तों जैसे ही आपको पता है ओप्पो के जो फ़ोन्स होते हैं वो बेसिकली कैमरा सेंट्रिक फ़ोन होता है। ओप्पो जो है ना बहुत कम ध्यान देता है प्रोसेसर की तरफ। तो ओवरऑल ये फ़ोन काफ़ी अच्छा है कैमरा के हिसाब से, आप 4K रिकॉर्ड कर सकते हो विथ स्टेबलाइजेशन एंड यहाँ पर आपको अच्छी क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। गेमिंग आप इसमें अच्छी नहीं कर पाओगे क्योंकि जो प्रोसेसर है वो थोड़ा सा वीक है प्राइस पॉइंट के हिसाब से, तो प्राइस पॉइंट के हिसाब से आपको अच्छी गेमिंग नहीं मिलेगी। तो आपको ये फ़ोन कैसा लगा मुझे कमेंट्स में लाज़मी बताएं। वीडियो पसंद है तो लाइक करो, कमेंट्स में बताओ आपको ये फ़ोन कैसा लगा एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।